दोस्तों, यह एक प्रेत की सच्ची कहानी है। बिहार की राजधानी पटना। बाप बेटे ट्रांसपोर्ट का काम किया करते थे। बाप गाड़ी चलाता था और बेटा पैसेंजरों को उनके पास लेकर आता था तथा गाड़ी में साथ साथ दोनों जाते थे। वो दोनों स्टेशन पर, पटना जंक्शन पर यात्रियों को उनकी मंजिल तक पहुंचाने का काम किया करते थे। दोनों ने मिलकर एक नई नई स्कॉर्पियो गाड़ी ली थी तकरीबन एक महीना पहले। दोनों बाप बेटे रात का समय था और पैसेंजर का इंतजार कर रहे थे। चार आदमी सूट बूट में तन के तैयार होके उनके पास आए और उनसे कहा, हमें रईस जाना है। तो उन्होंने पूछा, ये रईस कहाँ है? हमें नहीं पता, आप रास्ता बताओगे तो हम चल सकते हैं। उन चारों ने कहा, ठीक है, हम रास्ता दिखा देंगे, भाड़ा कितना लोगे? उन्होंने कहा, कितना किलोमीटर है रईस? तो उन्होंने कहा, सत्तर किलोमीटर के रेंज में है, पड़ता है ये रईस गांव। तो उन्होंने कहा, ठीक है, हम पच्चीस सौ रुपया आपसे लेंगे। तो उन्होंने कहा, नहीं, मैं दो हजार दूंगा। ऐसे करके दोनों आपस में बातें करने लगे। तो पच्चीस सौ में तकरीबन वो राजी हो गया, ठीक है तुम चलो, मैं अब तुम्हें रास्ता दिखाऊंगा। चारों वहां पर बैठ गए। एक आगे रास्ता दिखाता हुआ आगे चल रहा था, गाड़ी फुल स्पीड में दौड़ी जा रही थी। तकरीबन सत्तर किलोमीटर चलने के बाद एक सुनसान सड़क, वहां पर एक ने कहा, गाड़ी रोको, मुझे बहुत जोर से पेशाब आई है। बाप ने ड्राइविंग कर रहा था, गाड़ी रोक दिया। बेटा पीछे बैठा हुआ था। एक गाड़ी में से उतरकर बाहर पेशाब करने चला गया और पीछे जो बैठा था उसने एक धारदार हथियार निकाली और बाप के ऊपर वार चालू कर दिया। बाप का सर धड़ से अलग हो गया। बेटे ने जब यह घटना देखी तो वह अवाक रह गया और पीछे से गेट खोलकर भागने लगा। जब भागता देखा तो उन चारों ने उसके बेटे का पीछा किया और दो तीन वार धारदार हथियार से उसके ऊपर कर दिया। परंतु फिर भी घने जंगल होने के कारण उसका बेटा वहां छुप गया एक खेत के पीछे। चारों ने गाड़ी स्टार्ट की और वहां से निकल पड़े। सुबह जब किसान वहां से गुजर रहे थे तो देखा सर कटा हुआ लाश वहां पड़ा हुआ है। तो लोगों ने पुलिस को फोन की, गांव वाले ने मिलकर पुलिस को फोन की, गांव वाले सब इकट्ठा हो गए, पुलिस आई। कुछ देर बाद बेटा भी मिल गया। वह एक खेत में पड़ा हुआ कड़ा रहा था, पर वह जिंदा था। उसने सारी घटना पुलिस को बता दी। पुलिस ने उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया। कुछ दिन तो ठीक ठाक बीता, पर कुछ दिन बाद वहां विचित्र घटनाएं घटने लगी। एक किसान अपनी बैलगाड़ी लेकर रास्ते से जा रहा था। सुबह का समय था, तकरीबन पांच बज रहे थे। उसने देखा एक सरकटा व्यक्ति रास्ते पर खड़ा है। किसान काफी घबरा गया और बैलगाड़ी से कूदकर घर की तरफ भाग गया। बैलगाड़ी छोड़ दी। सुबह सब लोगों को उसने यह बात बताई। घटना टल गई। दो तीन दिन बाद फिर एक मास्टर साहब उस रास्ते से पढ़ाने के लिए सुबह सुबह जाया करते थे।
गाड़ी से उनका नित्य काम था, सुबह पांच बजे छह बजे के करीब वो स्कूल चले जाते थे पढ़ाने के लिए। एकाएक उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट उसी स्थान पर हो गया जहां पर वह सरकटा लाश था। मास्टर साहब की मौत हो गई। फिर कुछ दिन बाद वहां ऐसी कई घटनाएं घटी। पुलिस वाले परेशान, गांव वाले परेशान, हर किसी से पूछा जाए तो हर कोई एक ही जवाब देता कि यहाँ कोई सरकटा व्यक्ति दिखाई पड़ता है। सभी परेशान हो गए कि आखिर सरकटा व्यक्ति कौन है। फिर गांव वालों ने चंदा इकट्ठा किया और वहां पर भव्य हनुमान जी का मंदिर करवाया और अब हनुमान जी की पूजा सवेरे सांझ होने लगी। तब धीरे धीरे ऐसी घटनाएं कम होती चली गई और बिल्कुल ही अब यह घटनाएं समाप्त हो गई। यह बिल्कुल सच्ची घटना पर आधारित है। मैंने इस घटना के विषय में पूरी जानकारी और जांच पड़ताल की थी कि सच्ची में ऐसी घटना घटी थी। ये पटना से तकरीबन सत्तर अस्सी किलोमीटर दूर की बात है। अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो आप हमारे चैनल को भेज सकते हैं। हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट अवश्य करिएगा। हम आपके कमेंट को पढ़ते हैं। अगर आपका कमेंट हमें अच्छा लगता है और आप अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं तो हम आपके कमेंट पे से भी एक विनर को चुनेंगे और हम आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर देंगे। अगली वीडियो बहुत जल्दी मैं लेकर आऊंगा, तब तक के लिए चलते हैं।